तो पच्चीस हज़ार रुपये से कम के प्राइस पर इस फोन को एकदम बेस्ट फाइव जी फोन बोला जा रहा था, लेकिन जब मैंने इसको रिव्यू करके देखा तो मुझे लगा कि ये फोन भी परफेक्ट तो नहीं है। वेल, ये है वन प्लस का Nord CE 4 5G, जिसका लॉन्च से पहले काफी ज्यादा हाइप बनाया जा रहा था, लेकिन अब जब मैंने इसको खरीद लिया है तो रियलिटी क्या है अच्छे से देख लेते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना। सबसे पहले तो बॉक्स कंटेंट के अंदर इन्होंने सब कुछ दिया है। कुछ ब्रांड ऐसे भी हैं जिनके लिए चार्जर और कवर अलग से परचेस करने पड़ते हैं, लेकिन इसके साथ में ऐसा कोई सीन नहीं है, सब कुछ आपको मिलेगा। वेल, फोन देखने में भी काफी अच्छा है। बिल्ड क्वालिटी प्लास्टिक का है, चाहे वो इसका साइड फ्रेम हो या फिर इसका मार्बल फिनिश बैक। दो कलर वेरिएंट के अंदर ये फोन आता है। ज्यादातर लोग मार्बल फिनिश को परचेस कर रहे थे, मैंने भी सोचा ये थोड़ा डिफरेंट लग रहा है, इसी को परचेस करते हैं। देखो प्लास्टिक होने के बावजूद फोन पीछे से कहीं से भी फ्लैक्स नहीं करता, लेकिन हाँ फोन का जो थिकनेस है ना वो आपको थोड़ा सा ज्यादा फील होगा, क्योंकि इस बार इस फोन के अंदर पांच हजार नहीं बल्कि पांच हजार पांच सौ एमएच की बैटरी दी है, लेकिन फिर भी इन्होंने इसके वेट को काफी अच्छे से मैनेज किया है। फोन का वेट सिर्फ वन एट्टी नाइन ग्राम है, विच इज रियली गुड. तो आपको कहीं से भी हेवी फील नहीं होगा, लेकिन साइज के अंदर थोड़ा सा बड़ा है तो सिंगल हैंड यूज करना उतना आसान नहीं होगा। हैप्टिक्स की बात करें तो डिसेंट टाइप के टक टक वाले हैप्टिक्स आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा ये फोन I P fifty four की रेटिंग भी लेकर आता है, ड्यूअल स्पीकर है, I R blaster का फीचर भी यहाँ पर आपको दिया है, लेकिन थ्री पॉइंट फाइव ऑडियो जैक भी नहीं है और ना ही अलर्ट स्लाइडर दिया है। बाकी डिस्प्ले के अंदर सिक्स पॉइंट सेवन इंच का full H D plus one twenty hertz ten bit AMOLED display है, जो कि एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है। ब्राइटनेस इतना है कि आउटडोर में आसानी से यूज कर सकते हो। ग्यारह सौ निट्स बोला है लेकिन नाइन हंड्रेड निट्स के आसपास चला जाता है। डिस्प्ले में पेंडा ग्लास का प्रोटेक्शन भी दिया है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पर काफी अच्छे से काम भी कर रहा है। अब ये वन प्लस का डिस्प्ले तो ग्रीन लाइन का इशू का डर आई थिंक सबको होगा। अब वो आपको दो साल बाद आएगा या फिर नहीं उसका मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन हाँ डिस्प्ले क्वालिटी में डेफिनेटली आपको बता सकता हूँ कि काफी अच्छी देखने को मिलती है। डिस्प्ले काफी शार्प है, कलर्स काफी अच्छे आते हैं। यूट्यूब के साथ साथ नेटफ्लिक्स में एच डी आर कंटेंट का सपोर्ट है, लेकिन यूट्यूब पे फोर के एच डी आर वीडियो उतने स्मूथ प्ले नहीं हो रहे, थोड़ा सा अटक अटक कर चलते हैं, तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट से इसको थोड़ा सा फिक्स करने की जरूरत है। बाकी one twenty eight high refresh rate से डिस्प्ले आपको काफी स्मूथ फील होगा। साउंड के लिए यहाँ पर ड्यूअल स्पीकर है, टॉप में ईयरपीस नहीं बल्कि डेडिकेटेड स्पीकर दिया है। लाउडनेस और डिटेल्स एकदम पॉइंट टू पॉइंट है। लेट्स टॉक अबाउट इस परफॉर्मेंस। तो देखो इस फोन के अंदर आपको एट जीबी रैम जो मिलती है वो L P D D R four X RAM है, लेकिन जो वन ट्वेंटी एट जीबी का स्टोरेज है वो U F S three point one का है। सुनने में काफी बेटर है। वैसे स्नैपड्रैगन सेवन जेन थ्री का प्रोसेसर है जो कि पोको एक्स थ्री प्रो से तो बेटर नहीं है, लेकिन हाँ नथिंग फोन वन से डेफिनेटली बेटर प्रोसेसर है। अंततः स्कोर साढ़े आठ लाख से ऊपर है, जिसका मतलब है कि जो प्रोसेसर है आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के देगा। डे टू डे टास्क में फोन बिल्कुल नहीं अटकेगा, चाहे ऐप ओपनिंग कर लो चाहे मल्टीटास्किंग कर लो, इवन अच्छी खासी गेमिंग भी आपको करवा देगा। बीजीएमआई के अंदर आपको sixty F P S game play करने का ऑप्शन मिल जाएगा। कांस्टेंट गेम प्ले रहा, कोई लैग नहीं, कोई फ्रेम ड्रॉप्स नहीं, और जायरोस्कोप भी यहाँ पर काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज किया। तो इस फोन के साथ में जितनी इनिशियल गेमिंग मैंने अभी तक करी है कोई हीटिंग वगैरह का इशू मुझे देखने को नहीं मिला। साथ ही साथ जो परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छी थी, काफी मजा आया गेम खेलने में।
बाकी डिटेल टेस्टिंग मैं कर रहा हूँ, बहुत ही जल्दी आपसे इसका डिटेल रिव्यू भी शेयर कर दूंगा। Now let's talk about this software part. तो एंड्रॉइड 14 आपको देखने को मिलता है जो कि ऑक्सीजन ओएस के 14 वर्जन पर बेस है। दो साल के ओएस अपडेट और तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट आपको मिलेंगे और ब्लॉटवेयर के नाम पर आपको मिलता है सिर्फ नेटफ्लिक्स, that's it. और इस फोन को सेटअप करते टाइम एडिशनल ऐप्स मतलब ब्लॉटवेयर वगैरह को इंस्टॉल करने के लिए कोई रिकमेंडेशन भी मुझे नहीं मिले, क्योंकि एक retail unit है। जिन क्रिएटर्स को इसका रिव्यू यूनिट मिला था उनको एक दो ऐप्स थोड़े से ज़्यादा मिले थे, बट यहाँ पर ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। तो हमेशा की तरह इसका जो सॉफ्टवेयर है काफ़ी क्लीन है और काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज है। हल्की फुल्की जिटर्स है जिनको सॉफ्टवेयर अपडेट से फिक्स किया जा सकता है। लेकिन सवाल ये आता है कि इसका जो कैमरा है वो कितने अच्छे से ऑप्टिमाइज है। तो आगे बढ़ने से पहले कहीं पर भी आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ एक अच्छा सा कमेंट कर दो ताकि वीडियो ज्यादा लोगों तक पहुंच सके। अब कैमरा में पीछे की तरफ यहाँ पर आपको तीन सेंसर देखने को मिलते हैं। काम के सिर्फ दो सेंसर है, एक है 50 मेगापिक्सल का मेन सेंसर, साथ ही साथ 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। अब यहाँ पे जो मेन कैमरा है ना वो सोनी का सेंसर है। तो सबसे पहले मैंने इसको आईकू जी नाइन के कैमरा के साथ में कंपेयर किया, क्योंकि यहाँ पर भी सोनी का ही सेंसर है। तो फोटोज आपके सामने, जो डिफरेंस आप नोटिस करोगे वो करोगे इनके कलर और स्किन टोन्स के अंदर। वन प्लस वाले फोन के अंदर कॉन्ट्रास्ट और ओवर शार्पनेस थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिलेगा कंपेयर टू आईकू। इसके अलावा colour, skin tones one plus वाला ज़्यादा एक्यूरेट शो करता है। बाकी जितने भी फोटोज है वहाँ पर डिटेल्स आपको इनफ देखने को मिलते हैं। कलर, स्किन टोन जैसा कि मैंने बोला काफ़ी नेचुरल से होते हैं। कुछ कंडीशन में पता नहीं क्यों आपको कलर्स थोड़े से फेड आउट होते हुए नजर आएंगे और जहाँ लाइटिंग थोड़ी ज़्यादा होती है स्किन टोन्स हल्के से रेडिश टोन के साथ में आएंगे। बाकी अच्छी लाइटिंग के अंदर हर चीज़ पॉइंट टू पॉइंट है, चाहे वो लाइट कंट्रोल हो, चाहे कलर्स हो या फिर इसके स्किन टोन्स। बात आती है अगर पोर्ट्रेट शॉट्स की, तो वहाँ पर एज डिटेक्शन मुझे काफी जगह पर मिस होता हुआ नजर आया। तो पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर जो एज डिटेक्शन है वो उतना अच्छा नहीं है, लेकिन आर्टिफिशियल लाइटिंग या फिर लो लाइट कंडीशन की बात करें तो वहां पर इन्होंने कैमरा को काफी अच्छे से ऑप्टिमाइज किया है। फोटोज काफी ब्राइट भी होते हैं, स्किन टोन्स काफी अच्छे होते हैं, कलर्स काफी अच्छे होते हैं। इवन यहाँ पर जो नॉइस है वो भी आपको काफी कम देखने को मिलेगा। तो मेन कैमरा में सिर्फ दो दिक्कतें मुझे देखने को मिली, एक तो एज डिटेक्शन थोड़ा सा बेटर करना है, साथ ही साथ जो कॉन्ट्रास्ट है वो थोड़ा सा कम होना चाहिए, काफी ज्यादा कॉन्ट्रास्ट हो जाता है। सेल्फी की बात करें तो 16 मेगापिक्सल का है, जहां से फोटोज काफी अच्छे आते हैं और जूम करोगे तो आपको डिटेल्स भी देखने को मिलेंगे। Skin tones and colours both are really good और जो लाइट कंट्रोल है वो भी मैंने देखा बहुत ही अच्छे से कर लेता है। बस पोर्ट्रेट शॉट्स के अंदर जो एज डिटेक्शन है वो रेयर कैमरा की तरह यहाँ पर भी उतना अच्छे से नहीं हो पाता, तो यहाँ पर भी उस पर थोड़ा सा वन प्लस को काम करने की जरूरत है। बाकी वीडियोस की बात करें तो रेयर कैमरा से फोर के थर्टी एफपीएस तक के वीडियोस बना सकते हो और फ्रंट कैमरा से आप ten eighty P thirty FPS तक के। क्वालिटी दोनों के अंदर ही आपको काफी अच्छी देखने को मिलेगी, लेकिन जो स्टेबिलिटी है वो मुझे दोनों के अंदर ही थोड़ी सी कम देखने को मिली। बात करें इस फोन की बैटरी फीचर की, जहां पर इन्होंने कमाल कर दिया। इस फोन के अंदर आपको पांच हजार नहीं बल्कि पांच हजार पांच सौ एमएच की बैटरी मिलती है। साथ ही साथ यहाँ पर हंड्रेड वोट की फास्ट Charging का सपोर्ट भी दिया है। तीस मिनट के आसपास आप इसको जीरो से हंड्रेड परसेंट तक चार्ज कर सकते हो। बैटरी बैकअप जितना इनिशियल मैंने इसको यूज किया है काफी अच्छा है, क्योंकि स्टेबल प्रोसेसर है, साथ ही साथ जो बैटरी कैपेसिटी है वो भी आपको ज्यादा देखने को मिलती है। तो एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप तो आपको डेफिनेटली इस फोन के साथ में देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा ये फोन वाईफाई सिक्स को सपोर्ट करता है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट फोर की कनेक्टिविटी है और डुअल फाइव जी फोन है। अब फाइव जी बैंड को लेकर वन प्लस की पता नहीं क्या दुश्मनी है, इस फोन के अंदर भी आपको सिर्फ सात फाइव जी बैंड देखने को मिलते हैं। ऑल दो फाइव जी यहाँ पर काफी अच्छे से काम कर रहा है, कनेक्टिविटी काफी अच्छी है। जियो सिम के साथ मैं फाइव जी शो कर रहा था, फाइव जी प्लस मुझे देखने को नहीं मिला मेरे एरिया में, I don't know क्या रीजन है। बाकी कॉल के लिए यहाँ पर आपको डुअल माइक देखने को मिलता है, कॉल क्वालिटी काफी अच्छी है। इसके अलावा साइलेंट कॉल रिकॉर्डिंग भी आप इस फोन के साथ में कर सकते हो, बस आपको जो ऑल्टरनेट डायलर है उसको इनेबल करना पड़ेगा।
सिम ट्रे के अंदर डुअल सिम कार्ड या फिर एक सिम और एक मेमोरी कार्ड आप यूज कर सकते हो। अब इन सबके बाद फाइनल कंक्लूजन की बात करें तो इस फोन को लेकर सिर्फ मैं इतना बोल सकता हूँ कि पच्चीस हज़ार से कम के प्राइस में ये one of the best phone तो नहीं है, लेकिन हाँ एक अच्छा फोन आप इसे कंसिडर कर सकते हो। परफॉर्मेंस वगैरह आपको थोड़ी बेटर चाहिए तो पोको एक्स सिक्स प्रो यहाँ पर अवेलेबल है सेम प्राइस सेगमेंट में। बाकी ओवरऑल एक अच्छा स्मार्टफोन चाहिए तो this is a good option. छोटे मोटे बग्स और कैमरा में जो इश्यूज थे अगर वो फिक्स हो जाते हैं तो ये आपके लिए काफी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। बाकी डिटेल टेस्टिंग मैं इसकी काफी अच्छे से कर रहा हूँ, बहुत ही जल्दी आप लोगों के साथ में डिटेल रिव्यू शेयर करूंगा। कोई भी सवाल है इस फोन से रिलेटेड तो नीचे कॉमेंट सेक्शन में आप मुझे पूछ सकते हो। और इस फोन का किस फोन के साथ में कंपैरिजन देखना चाहते हो वो भी नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। फिलहाल के लिए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, साथ ही साथ सब्सक्राइब करते हुए जाना, क्योंकि आपके लिए तो ये काफी फ्री है लेकिन चैनल के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।